नमस्कार, Bollywood Thikana में आपका स्वागत है। Bollywood Thikana को इतना प्यार देने के लिए हम आपके तहे दिल से शुक्रगुजार हैं। आज पेश कर रही हूँ क्लासिक किस्से में एक ऐसी दास्तान जो सुपरस्टिशियस लोग तो इसे सच ही मानेंगे, लेकिन कैसे किसी एक के लिए कोई चीज़ बहुत अच्छी होती है तो किसी के लिए बहुत बुरी। क्लासिक किस्से में आज हम बात करेंगे कि अमिताभ बच्चन का बंगला क्यों किसी के लिए पहले मनहूस था। बात कर रही हूँ उस बंगले की जिसमें आज की तारीख में अमिताभ बच्चन अपने पूरे परिवार के साथ रहते हैं और हर रविवार लोगों के सामने आते हैं और उनका अभिवादन लेते हैं। दरअसल हुआ यूं कि पहले ये जो बंगला था जलसा, वो निर्माता निर्देशक एन सी Sippy साहब का था। एन सी Sippy निर्माता निर्देशक जिन्होंने बहुत ही बेहतरीन फिल्में बनाई जैसे चुपके चुपके और इनकार। जलसा पहले एन सी Sippy साहब का बंगलो था, वो अपने परिवार के साथ उसमें रहते थे, लेकिन उसमें रहने के दौरान उनके बेटे रोमू Sippy के किडनैप का अटेम्प्ट हुआ था। इस बात को लेकर वो काफ़ी घबरा गए थे और इस मकान को मनहूस समझने लगे और उन्होंने इस मकान को बेच दिया, जिसे खरीदा अमिताभ बच्चन ने। और अमिताभ बच्चन के लिए कतई भी मनहूस नहीं था। उस बंगले में आने के बाद वो एक सुपरस्टार बने। पहले अमिताभ बच्चन प्रतीक्षा बंगलो में रहते थे जो जलसा से थोड़ा ही पास में है, लेकिन अब वो रहने लगे हैं जलसा में अपने परिवार के साथ। अमिताभ बच्चन ने Bungalow Jalsa N C Sippy से खरीदा नहीं था। ये फिल्म उन्होंने जो की थी अमिताभ बच्चन ने सत्ते पे सत्ता, उसका जो रेन्यूमरेशन था, जो फीस थी, उसके बदले में एन सी Sippy साहब ने अमिताभ को ये बंगला गिफ्ट किया था। और जब शुरुआत में ये बंगला उन्हें गिफ्ट मिला तो शायद इनकम टैक्स से बचने के लिए अमिताभ बच्चन साहब ने इसे अपने भाई की पत्नी के नाम पर लिया और बाद में ऑब्वियसली फ्यूचर में वो हो गया जया बच्चन के नाम। फिलहाल अमिताभ बच्चन सपरिवार वहाँ रहते हैं और हर रविवार को लोगों को दर्शन देते हैं और हमें टीवी पर और फिल्मी पर्दे पर नज़र आते ही रहते हैं। आज की क्लासिक किस्से में हमने बात की एक बंगले की जो किसी के लिए मनहूस था तो किसी के लिए एक बूंद था। आज के लिए बस इतना ही। अगले किस्से के लिए इंतज़ार कीजिए, मैं फ़ौरन लौटूंगी। नमस्कार।